हालो एन वैकम टू माई चैनल आज हमें देख रहे हैं एरीस यानि मिश्राश्टी के लिए नौमबर 2021 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी इसी को लेकर ये रीडिंग है सभी के लिए रीडिंग ओगी जो सिंगॉल हैं मैलिट कपल से हैं या अँग्र किसी रिलेशनशिप में हैं तो आप सभी के लिए रीडिंग होगी यहां मैं कार शफल करूँगी अब जायें तो नो के शफलिंग का आवvored कर सकते हैं और डाइक टाइम स्टर्म्स पर जाकर र झाल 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 ये कार्स आये हैं एरीज आपके लिए और काफी कुछ मैसेज़स हैं फर्स्ट अगर हम यहाँ देखें जो लोग रिलेशन्शिप में हैं उन लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप लोगों ने अभी कोई टावर मुवमेंट फेस किया है और मेरिट कुपल्स है या अगर रिलेशन्शिप में तो आपने काफी टावर मुवमेंट्स देखें हैं काफी आपने परिशानी भरा समय देखा है काफी आर्गुमेंट्स वगर हुए हैं आप लोगों की fight वगर हुई है अपने person या partner के साथ और इसी वज़े से काफी परिशान चल रहे हैं काफी कह सकते हैं आपको मांसिक रूप से काफी दूइधा वाली स्तिती में हैं आप और काफी आप परिशान दुखी और चिंता में तनाव ग्रस रहे हो सकते हैं अभी आप का timing ऐसे गुज़रा है और again जो card आया है death का वो भी यही बता रहा है अपने कोई ending देखिए कुछ लोग अभी recently separated हुए है या no contact में आप लोग चले गए हैं या कुछ लोगों का भी break up हुआ है ऐसा लग रहा है जो लोग relationship में है या merit couples भी हैं तो उन लोगों के बीच में कु सकते हैं और यहां अगर हम देखें कुछ लोगों के person Taurus Virgo Capricorn भी हो सकते हैं या व्रिशव राशी मकार राशी कन्या राशी के भी आपके person हो सकते हैं या partner हो सकते हैं girls boys दोनों के लिए हमें person word use कर रही हूं तो आपके person इस तरह की राशियों के हो सकते हैं और जो singles हैं उन इंडिपेंडेंट परसन आपके लिए आ रहे हैं और good looking और decent person होंगे ये girls boys दोनों के लिए होगा और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है Aries यहां आपकी reading में आपी की card आई है the emperor यह आपी का card है तो आपके लिए ऐसा लग रहा है कि Aries चाहे आपने कितना भी बड़ा transformation देखा है जो लोग singles है उन्होंने भी अपनी life में काफी struggles देखे हैं क्योंकि यहां tower and rat card आया है तो जो लोग relationship में उन लोगों का अपने love one के साथ रिष्टा ठीक नहीं चल रहा है और अगर आप single भी हैं तो आपका अपनी family या colleagues या अगर आप student है तो अपने friends के साथ या card माना जाता है और काफी strong position में रहने वाले हैं Aries आप काफी आप कह सकते हैं आपके लिए एक अच्छी संभावना वाला month होगा ये क्योंकि आप अपने पूरे highest potential में रहेंगे leadership skills आपकी बढ़ेगी और कोई नया job offer भी आपके लिए आ रहा है जो काफी अच्छा job offer होगा हा highest job आपको high profile job आपको offer होता हुआ लग रहा है और काफी आप stable रहेंगे इस month में वहीं आपके लिए ऐसा लग रहा है कि जो कोई person आ सकते हैं वो हो सकते हैं Queen of Wands energy के Aries Leo Sagittarius आप लोगों के person हो सकते हैं जो लोग relationship में उनके और जो लोग singles हैं उन लोगों के लिए ऐसी कोई person आ सकते हैं जो Queen of Wands energy के हो girls boys दोनों के लिए होगा कि मेश राशी सिंग राशी और धनुराशी के person जो है वो आपको approach कर सकते हैं और काफी stable और passionate होंगे यह person good looking होंगे और काफी आपके साथ एक कह सकते हैं एक friend की तरह साथ रहेंगे इस तरह के person होंगे काफी friendly nature के होंगे और इनके साथ आप काफी secure feel करेंगे इस तरह के person आपके लिए आ रहे हैं और यहां आपके लिए बहुती खुबसूरत काड़ आया है nine of cups का है तो कुछ लोगों के person cancer scrup your Pisces हो सकते हैं करक राशी मीन राशी विर्ष्टिक राशी के भी आपके person हो सकते हैं जिनके साथ आप already relationship में हैं और जो singles हैं उन लोगों के लिए ऐसे कोई person आ सकते हैं जो आपके जैसे कह सकते हैं कि आपने जो dreams देखे हैं उस तरह के dreams आपने फीज किया है इरीज उससे आप उपर उठेंगे और काफी आप light hearted feel करने वाले हैं नौंबर के मिड में especially और यह आपके लिए होगा और ऐसा है कि जो आप जिस तरह के person manifest कर रहे थे girls boys दौनों के लिए होगा कि आपके कह सकते हैं कि सपनों की राश कुमारी या राश यहां देख रहे हैं और यह relationship से related wish होगी और जो लोग relationship में उन लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप इस रिष्टे को जिस तरफ लेके जाना चाहरे हैं अगर आप चाहते हैं कि इस रिष्टे से move on कर लें जैसे कुछ लोगों ने बहुत बड़े changes अपनी life में देखे है कुछ लोगों का भी रिष्टा ठीक नहीं चल रहा है तो आप अगर move on करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए हो पाएगा और नए person जो आपको बताये हैं उस तरह की person आपके लिए आ सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि उनी के साथ रिष्टा ठीक हो तो वो भी आपकी wish पूरी हो सकती है क्योंकि universe आपकी साथ है और nine of cups इसी तरह की energy कि आप जो wish कर रहे हैं वो पूरी होने के काफी chances हैं especially relationships से related ये message आप लोगों के लिए आया है और यहां Oracle deck से अगर हम cards देखें तो despair का card आया है आपके लिए despair का card ये बात बता रहा है कि आप लोग काफी अभी career में भी काफी परिशानी भरा समय देखकर आये हैं नौमबर से पहले और ये आपके साथ हो रहा है कि आपने काफी struggles face किये हैं और अच्छा जॉब चा रहे थे पर नहीं मिल पा रहा था आपको और काफी परिशान चल रह हैं पैसो की काफी समय आपके साथ रही हो सकती है यहां not hiring का board लगा है पर आपके लिए यह है कि universe की तरफ से message दिया जा रहा है कि कुछ जूटे और दोहरे लोगों से आपको साथान रहने की थोड़ी सी ज़रत है इसी वज़े से आपकी ये इस्तती अभी तक हुई है कुछ आपने love life में परिशानी देखी है वो कुछ third person की involvement की वज़े से हो सकती है कोई third party हो सकते है या कोई ऐसे person है जो आपको distract करते रहे इसी वज़े से आपकी love life भी disrupt रही हो सकती है इससे पहले और इसी वज़े से carrier में भी आप थोड़ा आगे नहीं बढ़ पाए थे पर आपके कुछ ending देखिए आप उनसे फिर से connect होना चाहते हैं तो यह भी आपके लिए हो पाएगा यहां two number आया है तो एक होने के काफी chances हैं आप दोनों के और main female का काड़ यह बता रहा है कि आपके person जो हैं वो आपकी value समझने वाले हैं आपको एक main female की तरह treat करने वाले हैं और जो single stable feel होगा, secure feel होगा और काफी आप happy रहने वाले हैं और जो transformation और जो cheating dishonest है आपने अभी तक face की है चाहे लोगों की वज़े से है या आपका कुछ problem personal रहा है या carrier के दिक्कते रहिए तो उससे आप उपर उठेंगे और main female की तरह रहने वाले हैं काफी आप अपने आप पे ध्य हवा महसुस कर रहे हैं आगे नहीं बढ़ पारे जो clarity आप चाह रहे थे वो आपको नहीं मिल पारी थी आपके person या partner से और इसी वज़े से कुछ problems आप लोगों के बीच में हुए हैं commitment को लेकर कोई issue आप लोगों के बीच में रहा हो सकता है जिनका relationship चल रहा है और अगर आपको कुछ situations ऐसी है जो बांदे हुई है आप अपनी grow नहीं कर पा रहे थे अभी तक नौवंबर से पहले पर यहां आपके लिए card बहुत अच्छा रहे हैं जैसा आपके लिए rest and resolution का card है तो आप थोड़ा अपने rest and resolution पे धान दीजिए self feeling पे धान दीजिए और trust कीजिए universe को आपके लिए बहुती कुपसूरत person आ रहे हैं इस मत में नौवर के मत में कोई marriage proposal की थ्रू यह person आपकी life में आ सकते हैं जो main holding के heart energy के हैं काफी sweet है good looking है और अगर बाय होंगे तो यह काफी handsome होंगे और अगर यह girl होंगी तो वह काफी beautiful girl होंगी और dark brown इनके hairs हो सकते हैं light brown और आखे काफी कुपसूरत होगी और वहीं यह person काफी romantic होंगे loving होंगे और caring होंगे और वहीं four plus five nine होता है तो nine इनका birthday date हो सकता है और nine वो date भी हो सकते हैं जब आप लोग first time मिलें और यह person आपसे connect हो सकते हैं इस मन्त में तो आपके लिए काफी romantic month यह रह सकता है जो लोग relationship में उन लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि problems आपके soul हो और आपके person या partner के साथ आप काफी कह सकते हैं इस तरह कि आपके moments आ सकते हैं जो काफी romantic moments आप अपने person के साथ देखेंगे और जो लोग single से उनके लिए ऐसे person आ सकते हैं जिनके साथ एक new friendship या relationship आप लोगों के लिए start ह हो सकती है और यहां अगर हम देखें देखें देविस्टर माफ इडून रिलिम और एकल लेक्स हमारे पास the middle king का कार आया है और जो यहां keywords दी गए है discipline और boundaries जी अपके लिए ऐसे कोई person आ सकते हैं जो काफी strong personality के person है में भी अभी आप लोगों के लिए कुछ surprises है जैसा इन्ह और इस मत में आप इन persons को देख पाएं ऐसा हो सकता है कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि जो single से उन लोगों के लिए कोई person है जो आपके secret admirer है या आपको कह सकते है चुपके चुपके प्यार करते हैं और वो person आपको इस मत में अपने emotions शो करें ऐसा भी आप लोगो से और जो आपका religion है उनसे आप जो मांग रहे हैं उपर वाले से वो आपके लिए पूरा होता हुआ दिखेगा आइटिंक यह कार्ड आपके लिए October मंत की love life में भी आया था तो यह कार्ड बार बार आपके लिए आ रहा है इसका मतलब है कि आपका manifestation बिल्को सही दिशा में जा रहा है आप जो prayer कर रहे हैं वो answer होने माली है friends उस prayer को आप continue कीजिए जो भी आपका ritual है जो भी आपका धर्म है उसके according आप करते रहिए prayers प्रातना और आपको बहुत जल्द अच्छे positive results मिलेंगे और आपकी जितने भी परिशानिया है वो बहुत जल्द दूर होगी God और यहां alter pistols का card बार बार आना इसी बात का इंडिकेशन है लगातार October और November दौनों की रीडिंग में यह card आया है तो आप लोग काफी alignment में लग रहे हैं God आपकी बास सुन रहे हैं आप काफी blast रहां लग रहे हैं तो अपना manifestation जारी रखी कोई आपके wish पूरी हो इसके भी क नंबर है friends और जो message दिया गया है success that comes from dedication and self-discipline celebrating your accomplishment being in this spotlight Aries आप काफी spotlight में रहेंगे काफी successful month रहने वाला है केरियर के इसाब से और काफी potential में रहेंगे जैसा आपके लिए जो आपका card आया था the emperor position में आप रहेंगे काफी willpower आपका बड़ा रहेगा आप काफी confident रहेंगे और आपका health भी अच्छा रहेगा ऐसा आपके लिए लग रहे है और आप कहीं travel करके जाएं ऐसा भी आपके लिए लग रहे है अगर आप कहीं move करके जाने का सूच रहें तो वो भी आपके लिए हो पाएगा काफी happy month रहने वाला है और आप काफी negativity से दूर रहने वाले हैं self feeling पे ध्यान देंगे ऐसा लग रह है और वहीं फैरी टेरोटेक से फोर ओफाटमन का काड आया है मैनेच और रिसॉर्स वाइसली अचीव बैलेंस इन हाव यू स्पैंड एंड सेव मनी हेलप आउट दोस हूर लेस फॉर्चिनेट जी फैरी आपको यहां कहा रहे हैं कि आप ओवर एक्सपैंडिचर से बचें य आपके लिए आगे आने वाली लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है इस तरह का आपके लिए कहा गया है कि आप अपनी विज्डम का प्रियू करें जो आपके अंदर हैं क्योंकि एरी बहुत समझदार और माइंड होते हैं तो आप अपनी विज्डम का प्रियू करें आवंबर के मन्त में और पैसा काफी आने वाला है तो उसे सो समझ के खर्च करें ऐसा मैसेज दिया गया है वहीं आपके लिए वाटर कार्ड आया है तो यह है कि जो परसन आपसे कनेक्ट हो वो कैंसे स्कॉपिया पाइसी हो सकते हैं यह वाटर साइन हो सकते हैं करक राशी मीन आपके लिए कहा जा रहा है कि जो पुरानी मैमोरीज है बैड मैमोरीज है या आपने अभी तक जो भी कुछ फेस किया है उसे आप भूलने का प्रियास करें और आगे बढ़ें आपके लिए बहुत सारी अपार्चिनिटीज वेट कर रही है तो थोड़ा सा पास्ट को जाने वाली है ऐसा आपके लिए कहा गया है नहीं हम देख रहे हैं जो सिंगल्स हैं उन लोगों के लिए जो परसन आ सकते हैं उनका नाम कौन से अलफ़ाबेट से स्टार्ट होगा उनकी राशी क्या हो सकती है और वहीं आपके परसन आपको क्या मैसेस देना चाहेंगे ये आप Q, T, और R, जी, ये अलफ़ाबेटS हैं और अगर उनका जोडिक साइन हम देखें तो टारस हो सकते हैं आपके परसन ब्रिशब राशी के हो आपके परसन कुछ लोगों के लिए आपके परसन लिबरन हो सकते हैं तुला राशी के हो सकते हैं कैंसर भी हो सकते हैं आपके परसन करक राशी के भी आपके परसन हो सकते हैं वहीं यह कुछ messages हैं जो हम ले रहे हैं अपके person आपको क्या कहना चाहेंगे या क्या feelings हैं उनकी इस month में especially I like you because you support me and love me जी आपके person की तरफ से यह message हो सकता है इस month के लिए I love the way you always understand me जी आप उनको समझते हैं और यह message उनकी तरफ से आया है You are better than you believe I have fallen deeply in love with you and you जी आपके person आपको बहुत उनकी मन में काफी deep feelings हैं आपके लिए ऐसा message है और It's too difficult for me to come forward जी आपके person आप लोगों के बीच में कुछ हुआ है तो आपके सामने आने से डर रहे हैं के लिए कुछ और messages भी हम ले रहे हैं यह भी newly बनाए हैं मैंने It's hard for me to trust I do not want to get hurt जी आपके person आपके person की तरफ से message है और जी आपके person कह रहे हैं कि वो आप से प्यार करते हैं I love you जी यही सब आपके लिए messages थे और यही reading थी अगर यह reading आपके साथ resonate करें तो please मेरे शेनल को like share and subscribe जरू कीज़े का thank you so much for watching my video